नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। Supreme Court ने आर्टिकल 124A यानी कि सेडिशन वाले कानून पर एक टेम्पररी बैन लगाया है। फाइनल जजमेंट अभी नहीं आया है, इस बात को ध्यान में रखिएगा, लेकिन एक टेम्पररी आदेश दे दिया गया है कि जितने भी 124A के मुकदमे हैं उनको फिलहाल के लिए रोका जाए और सरकार अगर ये कानून बदलती है नहीं तो फिर अगले महीने जुलाई में इस पर एक फाइनल जजमेंट supreme Court दे देगा। इस तरह से supreme Court ने फिलहाल के लिए गेंद को सरकार के पाले में डाल दिया है और ये देखना होगा कि सरकार आने वाले कुछ हफ्तों में क्या sedition law में कुछ बदलाव करती है या नहीं, या फिर supreme Court का ही फाइनल जजमेंट आएगा जो इस कानून को हमेशा के लिए परिवर्तित कर देगा। इस पर हमारे न्याय मंत्री ने एक रिएक्शन दिया कल, जिसमें उन्होंने कहा कि कोई भी, चाहे विधायिका हो या जुडिशरी हो, ये अपनी लक्ष्मण रेखा ना लांघे। तो थोड़ा इंटरेस्टिंग हो गया है मामला, अब देखना होगा कि सरकार इस पर क्या फैसला लेती है। लेकिन ये सेडिशन कानून क्या है, किस तरह से ये बना है, इसके क्या डेवलपमेंट हुए, कौन से इंपॉर्टेंट जजमेंट्स हैं जो UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जानने चाहिए, केदारनाथ केस क्या था, विनोद दुआ वाला जो केस है वो क्या था, इन सभी पॉइंट्स को मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा इस lecture में। थोड़ा सा लंबा हो सकता है lecture, लेकिन ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से खास करके मेंस और इंटरव्यू के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 11 मई 2022 को supreme Court ने एक इंतरिम फैसला सुनाते हुए यह कहा कि जितने भी देश में मामले चल रहे हैं देशद्रोह के, उनको फिलहाल के लिए रोक दिया जाए। All the sedition trials ongoing in the court have to be put on hold, और ये तब तक किया जाएगा जब तक 124A section IPC का या तो हट नहीं जाता या सरकार उसमें कोई बदलाव नहीं ला देती। तो इसकी डिटेल्स में जाएं उससे पहले आपको याद दिलाना चाहता हूं कि pathfinder चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और आपके अलावा आपके फ्रेंड्स और जितने भी जान पहचान वाले हैं उनसे भी इसे सब्सक्राइब करवाइए। लेक्चर्स के पीडीएफ आप इन टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। भारतीय दंड संहिता IPC की धारा 124A ये सेडिशन के बारे में बात करती है, देशद्रोह के बारे में बात करती है और इसी से संबंधित ये लेटेस्ट supreme Court का फैसला आया है। It's a interim judgment, it's not the final judgment. तो इसमें तीन मुख्य बातें कही गई है। पहला, जितने भी पेंडिंग केसेस अभी चल रहे हैं अदालतों में, जिनकी जांच चल रही है, जिनमें फैसला आने वाला है, वो सब कुछ अभी के लिए रोकना होगा। Everything has to be stopped, it has to be stayed for the time being. कुछ समय के लिए रोक दीजिए जब तक या तो supreme Court का फाइनल फैसला नहीं आ जाता या फिर भारत सरकार अपना कानून नहीं बदल देती। और अगर कोई नई कंप्लेन दर्ज होती है तो वो अभी 124A के तहत नहीं हो सकती। तो देश के सभी पुलिस विभागों को ये जानकारी दी जाती है कि 124A के तहत यानी कि देशद्रोह की धारा के तहत अब कोई मुकदमा फिलहाल के लिए दर्ज नहीं होगा। लेकिन ये पूरा फैसला बाध्यकारी नहीं है। कोर्ट भी इस बात को समझता है क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर स्टेट्स का मामला होता है, स्टेट लिस्ट के अंदर आता है, और इसीलिए केंद्र सरकार को यह कहा जा रहा है कि आप सुझाव दीजिए सभी राज्यों को कि ऐसा किया जाए। बाध्यकारी नहीं है, लेकिन स्टेट से अपील करी जाती है कि आप उसे फॉलो कीजिए। और अगर कोई जुडिशरी के अंदर इसके खिलाफ जाने की कोशिश करता है तो supreme Court के इस डिसीजन को दिखाकर आप कोर्ट में कार्रवाई करवा सकते हैं या कार्रवाई रुकवा सकते हैं। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको सिडिशन शब्द का मीनिंग बताना चाहता हूं। एक्चुअली दो बहुत ही मिलते जुलते टर्म्स हैं, इसीलिए इनमें काफी कंफ्यूजन भी रहता है। एक टर्म होता है सिडिशन और दूसरा होता है ट्रीजन। अब इनका इंग्लिश में इतना मतलब क्लियर नहीं है, लेकिन हिंदी में बिल्कुल क्लियर हो जाता है। हिंदी में ट्रीजन का अर्थ होगा देशद्रोह, तो देशद्रोह यानी कि अपने देश से गद्दारी, तो ये होगा ट्रीजन। और सिडिशन क्या हो जाएगा? राजद्रोह। सिडिशन का मतलब होगा राजद्रोह, यानी कि जो भी आपके देश में राज कर रहा है, चाहे वो राजा महाराजा हो, चाहे कोई इलेक्टेड सरकार है, उसके खिलाफ अगर आप कुछ बोलते हैं या उसके खिलाफ कार्रवाई करना चाहते हैं तो that could be राजद्रोह और सिडिशन। और देशद्रोह होगा देश से गद्दारी, ट्रीजन। अब प्रॉब्लम यह है कि भारत में इन दोनों को एक कर दिया गया है, लेकिन जब ये कानून आया था तो ये इनिशियली राजद्रोह के रूप में लाया गया था। एक्चुअली इस कानून की शुरुआत हुई थी इंग्लैंड में। इंग्लैंड में राजा बहुत इंपॉर्टेंट था पहले, तो राजा के खिलाफ कोई भी बात कही जाती है तो उसे अपमान के रूप में देखा जाता था कि वो राजा का अपमान है, तो इसीलिए उसके खिलाफ कानून बनाया गया और इसीलिए वहां पर राजद्रोह की धाराएं लाई गई इंग्लैंड के कानून में। जब भारत में अंग्रेजों ने कानून बनाया, IPC बनाया 1860 के आसपास, तब उन्होंने कुछ इसी तरह का सिडिशन यहां पर भी लाने की कोशिश करी, लेकिन इनिशियली नहीं लाए, बाद में 1890s में उसको ऐड कर दिया जाता है, ओके, IPC में। तो इनिशियली ये कानून राजा के खिलाफ लाया गया था, राजद्रोह, और राजा और उसकी सरकार के खिलाफ। लेकिन अब भारत जब आजाद होता है तो यहां पर तो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड सरकार है, कोई राजा महाराजा है ही नहीं। लेकिन हमने देशद्रोह और राजद्रोह के फर्क को खत्म कर दिया और दोनों को मिलाकर भारत के अंदर आज सिडिशन ही कहा जाता है। तो चाहे आप डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड सरकार के खिलाफ कुछ कहते हैं तो धाराएं वही लग रही हैं जो आज से 150 साल पहले राजद्रोह की धाराएं बनाई गई थी। तो सिडिशन ओरिजिनल IPC 1860 में नहीं था, इसे थॉमस मैकॉले ने बनाया था और इसे छोड़ दिया। We don't know exactly कि कैसे इन्होंने ऐड नहीं किया, प्रोबेबली भूल गए होंगे। तो कुल मिलाकर 1890 आते आते इनको रियलाइज हुआ कि नहीं, भारत में भी ये सिडिशन की धाराएं हमें लानी पड़ेगी, तो इसीलिए ये section 124A है। अगर ये बाद में ऐड किया जाता है तो जनरली ए बी इस तरह के लेटर्स ऐड कर दिए जाते हैं। तो section 124A बाद में ऐड किया गया था अराउंड 1890। कुछ जगह आपको 1870 भी लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन उस समय उसका नाम एग्जैक्टली सिडिशन नहीं था। उसमें था कि सरकार के खिलाफ हिंसा भड़काने की कोशिश, उसकी धाराएं ऐड करी गई थी 1870 में। फाइनल जो ऐड किया गया था वो 1890 में किया गया था ऑफिशियली 124A। तो उस समय देशद्रोह या राजद्रोह की पनिशमेंट होती थी कि आपको देश से बाहर निकाल दिया जाएगा, और इसीलिए सजाए काला पानी दी जाती थी, जिसमें अंडमान निकोबार जैसे द्वीप समूह में ले जाकर आपको छोड़ दिया गया है, जेल में रखा गया है, सेल्यूलर जेल। तो सेल्यूलर जेल का पर्पज ही यही था कि जो राजद्रोह की बातें कर रहा है, देश के खिलाफ बातें कर रहा है, देश मतलब उस समय अंग्रेजों का वाला देश मानते थे वो उसे, तो उसे सजाए काला पानी भेज दिया जाएगा। तो इस 124 ए का बहुत इस्तेमाल किया गया देश के आज़ादी के आंदोलन के दौरान पॉलिटिकल डिसेंट को खत्म करने के लिए। कई स्वतंत्रता सेनानियों पर यह धारा लगाई गई, जिनमें सबसे फेमस और पहला केस हुआ था बाल गंगाधर तिलक पर, जिन पर 1898 में बहुत ही फेमस मुकदमा चला था, क्वीन एम्प्रेस वर्सेस बाल गंगाधर तिलक। ये इनका पहला सिडिशन ट्रायल था। इनके ऊपर तीन बार मुकदमे चले देशद्रोह या राजद्रोह के, और सबसे पहला मुकदमा यह था जिसने भारत में इस धारा को पॉपुलर किया 1898 में। इसके पहले भी ये कुछ बार इस्तेमाल, कुछ दो तीन बार इस्तेमाल हुई थी, लेकिन इतने पॉपुलर नेता पर या इतने बड़े व्यक्ति पर नहीं हुई थी। एनीवेज, तो बाद में ये धारा Annie Besant, Johar brothers, Maulana Azad, Mahatma Gandhi, V D Savarkar, Nehru, सब पर लगाई गई। जितने भी बड़े-बड़े नेता हैं आज़ादी के आंदोलन के, सभी पर कभी ना कभी ये देशद्रोह की, राजद्रोह की धाराएं लगाई गई थी। सेक्शन 124 ए का इस्तेमाल किया गया था, चाहे वो क्रांतिकारी हों जैसे कि भगत सिंह या फिर अन्य क्रांतिकारी या फिर पॉलिटिकल, प्रोमिनेंट पॉलिटिकल नेता, इन पर भी लगाया गया। अब जनरली इन लोगों पर लगाते थे कि इनके राइटिंग्स के ऊपर, तिलक, गांधी, इन्होंने अपने अपने अखबारों में कुछ लेख लिखे थे जिसमें वो ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ बात कर रहे थे, इसीलिए इन पर राजद्रोह का मुकदमा लगा दिया। भगत सिंह और अन्य क्रांतिकारी, उन पर लगाया गया क्योंकि वो हिंसा का इस्तेमाल कर रहे थे स्टेट के खिलाफ, ओके, अगेंस्ट द गवर्नमेंट। 1947 में जब हमारा देश आजाद होता है उस समय हमारी ipc की धाराएं तो सेम ही थी, ipc में कोई बदलाव नहीं हुआ। इनफैक्ट ipc में इंडिया ने 1973 में जाकर बहुत बड़े-बड़े बदलाव किए थे, लेकिन आर्टिकल 124 ए जारी रहता है, इट वाज देयर। संविधान सभा में भी इसको लेकर डिबेट हुआ था कि freedom of speech and expression में एक नीचे नोट डाल के एक्सेप्शन डाल दिया जाए कि जो सिडिशन की बातें लिखता है उसको freedom of speech and expression का अधिकार नहीं होगा, लेकिन ये सिडिशन शब्द हमारे संविधान में नहीं जोड़ा गया, हालांकि ipc में मौजूद था। 1955 में भारत सरकार ने इसमें एक मॉडिफिकेशन किया और जो देश निकाले की सजा थी उसको आजीवन कारावास में तब्दील कर दिया जाता है। तो आज अगर आप 124 ए की डेफिनेशन को पढ़ेंगे ipc में तो वो एग्जैक्टली इस तरह से लिखी गई है। यहां पर आप देखेंगे कि चाहे आप लिखकर या बोलकर या इशारों से भी, इवन बाय साइंस या विजिबल रिप्रेजेंटेशन से, जैसे कि फिल्म या चलचित्र के माध्यम से या किसी भी अन्य तरीके से, अगर आप सरकार के खिलाफ भावनाएं भड़का रहे हैं, you are trying to bring hatred और कंटेम्प्ट अगेंस्ट द गवर्नमेंट, या फिर आप जनता को भड़काने की कोशिश कर रहे हैं, एक्साइट और attempt to excite disaffection towards government, यानी कि सरकार से अगेंस्ट जाने के लिए आप लोगों को भड़काने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर आप इस सेक्शन 124 ए के तहत दोषी पाए जाएंगे और आपको आजीवन कारावास की सजा हो सकती है और साथ में फाइन भी लग सकता है। तो कुल मिलाकर अगर आप देखेंगे किसी भी तरह से आप भारत सरकार, government that is been established by law, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो, सेंट्रल गवर्नमेंट हो, उस सरकार के खिलाफ भावनाएं भड़काएंगे लोगों में, या फिर कुछ लिखते हैं, कुछ बोलते हैं या कुछ दिखाते हैं, तो वो सब कुछ इसकी 124 ए की डेफिनेशन में आ जाता है। तो इस तरह से 124 ए का दायरा बहुत ही वास्ट है, इसमें कुछ भी शामिल हो सकता है, बोलना, लिखना, कहीं आपने सोशल मीडिया पे कुछ लिख दिया सरकार के खिलाफ तो वो भी देशद्रोह के अंदर माना जा सकता है। कई सारे ऐसे केसेस हुए हैं, देशद्रोह की धाराएं लगाई जाती है, जो भी रूलिंग पार्टी होती है वो ऑपोजिशन पर लगाती है, ऑपोजिशन भी कोई दूध का धुला नहीं है, जब वो पावर में आते हैं तो वो फिर से सेम काम अभी की रूलिंग पार्टी वाले सदस्यों के खिलाफ करते हैं।
तो इसका कारण यही है कि 124A की डेफिनेशन बहुत वास्ट है, बहुत वाइड स्कोप है, उसको आप किसी भी रूप से इंटरप्रेट कर सकते हैं। और एक और प्रॉब्लम यह है कि 124A एक नॉन बेलेबल ऑफेंस है, इसमें आपको बेल नहीं मिलेगी, अरेस्ट हो गए तो आप जेल में ही रहेंगे और 3 साल से लेकर इम्प्रिजनमेंट तक की सजा, लाइफ इम्प्रिजनमेंट तक की सजा इसमें आपको मिल जाएगी और कोई भी सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी। तो मान लीजिए आप पर 124A का केस साबित हो जाता है तो आपको सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी और आपका पासपोर्ट भी सरकार जब्त कर सकती है। अब इसमें एक एक्सप्लेनेशन जरूर दिया गया है, डिसअफेक्शन का मतलब है disloyalty and all feelings of enmity, यानी कि आप सरकार के खिलाफ दुश्मनी का भाव भड़काएं। एनमिटी होता है दुश्मनी, और डिसलॉयल्टी कि आप वफादारी कम करने की कोशिश कर रहे हैं लोगों की सरकार के प्रति, तो ये डिसअफेक्शन माना गया है। हालांकि इसमें कुछ एक्सेप्शन भी है कि अगर आप सरकार के खिलाफ लिख रहे हैं, कुछ क्रिटिसाइज कर रहे हैं उसे, लेकिन उसमें आप हिंसा भड़काने की या फिर वायलेंस की कोई कोशिश नहीं कर रहे, you are not trying to attempt to excite any hatred और कंटेम्प्ट और डिसअफेक्शन, तो फिर वो 124 ए के तहत देशद्रोह नहीं कहलाएगा, तो फिर इस सेक्शन के तहत वो नहीं आएगा। जैसे कि एडिटोरियल्स आते हैं अखबार में, तो एडिटोरियल में भी सरकार की आलोचना होती है, लेकिन अगर वो आलोचना में सरकार के खिलाफ भावनाएं भड़काने की कोशिश हो रही है कि सड़कों पर उतर जाओ और ऑफिस तोड़ दो, जला दो, तो फिर वो सिडिशन के दायरे में आएगा। ऐसा कुछ नहीं है, अगर बेसिकली क्रिटिसाइज आप सरकार को करते हैं नॉर्मल तरीके से, तो फिर वहां पर ये 124 ए के दायरे में नहीं आता। ओके, ये दोनों एक्सप्लेनेशन इसके यहां पर दिए गए हैं। Comments expressing disapprobation of the administrative और other action of government without exciting और attempting to excite hatred, contempt और डिसअफेक्शन, यानी कि आप लोगों की भावनाएं मत भड़काओ, आप प्लेन तरीके से, सिंपल तरीके से सरकार को या प्रशासन को क्रिटिसाइज, उसकी आलोचना कर सकते हैं। आजादी के बाद धारा 124 एक से संबंधित मामले कई बार अदालतों में पहुंचे और इसमें supreme Court में कई बार इंपॉर्टेंट फैसले भी आए हैं, जिनमें कुछ प्रमुख केसेस मैं आपके साथ यहां डिस्कस कर रहा हूं। तो Romesh Thapar versus state of Madras के केस में सबसे पहली बार 1950 में supreme Court ने एक लिबरल आउटलुक लिया। Supreme Court ने यह कहा कि अगर सरकार से डिसअफेक्शन और खराब फीलिंग्स बनती हैं किसी की लेखनी से, तो वो सिडिशन नहीं कहलाएगा। तो यहां पर 124 ए की डेफिनेशन में थोड़ा लिबरल इंटरप्रिटेशन लिया जाता है और सिडिशन के कानून को यहां पर रिस्ट्रिक्ट किया है, फ्रीडम ऑफ स्पीच को बढ़ावा दिया गया है Romesh Thapar versus state of Madras में। इसी तरह से कुछ और फैसले हाई कोर्ट में भी आते हैं 1950s में, जिनमें freedom of speech and expression को ज्यादा तवज्जो दी जाती है और सिडिशन के दायरे को थोड़ा रिस्ट्रिक्ट किया जाता है। तो एक केस था Tara Singh Gopichand versus the state, Punjab और हरियाणा हाईकोर्ट में 1951 और इलाहाबाद हाईकोर्ट में Ramnandan versus state of Uttar Pradesh 1959। इन दोनों ही मामलों में अदालतों ने यह बात कही कि धारा 124 ए का इस्तेमाल तो अंग्रेज किया करते थे आजादी के आंदोलन को दबाने के लिए, ये तो एक कॉलोनियल मास्टर्स का टूल था जिससे कि देश में आजादी की बात कोई ना करे, इसका आजाद भारत में कोई स्थान नहीं है और इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल कह दिया गया। So this 124A was declared unconstitutional for some years by the court. लेकिन फिर 1962 में एक इंपॉर्टेंट जजमेंट आता है Kedarnath Singh versus state of Bihar. तो केदारनाथ सिंह वाले मामले में Supreme Court की एक कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने, 5 जजेस की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच थी, इसने इन सभी मामलों में दिए गए इंटरप्रिटेशन को उलट दिया। तो Supreme Court ने 1962 के केदारनाथ सिंह वाले मामले में पुराने जजमेंट्स को उलटते हुए ये कहा 124A बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशनल है, it is constitutional, उसको हटाया नहीं जा सकता है। हालांकि हर केस में सरकार इसका इस्तेमाल ना करे, पुलिस इसका इस्तेमाल कुछ रिस्ट्रिक्टेड, बहुत ही चुनिंदा केसेस में करे, तो उसका स्कोप रिस्ट्रिक्ट करने की कोशिश यहां पर करी जाती है। कोर्ट ने यह यहां पर साफ तौर पर कहा कि अगर सरकार की आलोचना आप करते हो तो उसे सेडिशन या देशद्रोह नहीं कहा जा सकता। सरकार की आलोचना देशद्रोह नहीं है, यह कहा गया है केदारनाथ सिंह में। लेकिन यहां पर भी एक राइडर ऐड कर दिया इन्होंने कि अगर कोई हिंसा या भावनाएं भड़काने की कोशिश कर रहा है तो फिर वो सेडिशन होगा। अगर आप बिना हिंसा भड़काने की कोशिश के या बिना लोगों की भावनाएं भड़काने की कोशिश के सरकार की आलोचना करते हैं तो फिर वो बिल्कुल वाजिब है, लीगल है और उसे सेडिशन के दायरे में नहीं लाया जा सकता। तो केदारनाथ सिंह वाले मामले में Supreme Court ने 7 गाइडलाइंस जारी करी सरकार के लिए, कहा कि ये गाइडलाइंस है, इनका पालन करो आप, फिर 124A के तहत केस को दर्ज करो। सबसे इंपॉर्टेंट गाइडलाइन ये थी कि कोई भी स्पीच या राइटिंग अगर देश के नागरिकों में सरकार के प्रति अवमानना या फिर असंतोष की भावना फैलाती है या घृणा की भावना फैलाती है तो वो सेडिशन नहीं होगा। आपकी राइटिंग में सरकार के प्रति नफरत हो सकती है, सरकार के प्रति अवमानना की भावना भी हो सकती है, लेकिन वो सेडिशन नहीं कहलाएगा। हाँ, अगर आपकी राइटिंग या स्पीच पढ़कर जनता भड़क जाती है, भीड़ इकट्ठी होकर तोड़फोड़ पथराव करने लगती है, दंगा भड़क सकता है, पब्लिक डिसऑर्डर की समस्या आ सकती है, तो फिर वो सेडिशन के दायरे में आएगा। लेकिन उसके बिना ये तीनों शब्द जो हैं, जो 124A में लिखे गए थे, सिंपली इनके बेसिस पर किसी पर सेडिशन का मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। लेकिन ये सभी गाइडलाइंस फॉलो करनी थी पुलिस को, और पुलिस पर यह जिम्मा छोड़ दिया गया कि आप ये डिसाइड कीजिए कि किसी की राइटिंग या स्पीच इस कैटेगरी में आती है या इस कैटेगरी में आती है। और इन गाइडलाइंस का पालन पिछले 50 सालों में ठीक से नहीं हुआ है। इन गाइडलाइंस को ताक पे रखकर पुलिस आज भी 124A के तहत मामले दर्ज कर लेती है। ये एक एक्सेप्टेड फैक्ट है, खुद Supreme Court ने ये बात बाद में कई मामलों में कही है। बाद में भी Supreme Court में बहुत सारे मामले आते हैं, लेकिन अभी जो रीसेंट मामला है जिसके कारण ये सारी कवायद शुरू हुई कि आर्टिकल 124A को बदल दो, ये आया विनोद दुआ वाले केस में। तो विनोद दुआ एक बहुत ही जाने माने पत्रकार थे, पिछले साल दिसंबर में इनकी मृत्यु हो गई। तो विनोद दुआ जो हैं, इन पर 2021 में देशद्रोह का मुकदमा चलाया गया क्योंकि इन्होंने मोदी सरकार की आलोचना करी रिगार्डिंग द कोविड-19 पैंडेमिक। तो पैंडेमिक को हैंडल नहीं किया सरकार ने ठीक से, इसको लेकर इन्होंने सरकार की आलोचना करी, पत्रकार करते ही हैं आलोचना, लेकिन इन पर देशद्रोह का मुकदमा लगा दिया जाता है। तो ये अदालत में पहुंचते हैं और Supreme Court ने सरकार को यहां पर बहुत जबरदस्त फटकार लगाई कि आप किसी पत्रकार पे इसीलिए देशद्रोह का मुकदमा कैसे कर सकते हो कि आपकी क्रिटिसिज्म कर दी गई, यानी कि ये क्रिटिसिज्म इसके अंडर में आ रहा है, चाहे आपके खिलाफ डिसअफेक्शन, हेट्रेड या कंटेम्प्ट फैलाया गया, लेकिन यहां पर पब्लिक डिसऑर्डर का कोई हमें एविडेंस नजर नहीं आता है।
और अल्टीमेटली ये जो विनोद दुआ वाला केस था 2021 में, इसी समय supreme Court ने सरकार को फाइनली ये कहा कि या तो आप 124 ए को मॉडिफाई करो अपने स्तर पर, नहीं तो फिर हम इसमें कुछ बदलाव लाने के बारे में सोच सकते हैं। इस मामले की सुनवाई के दौरान कोर्ट ने सरकार पर बहुत ही तल्ख टिप्पणियां करी। सबसे पहली और इंपॉर्टेंट टिप्पणी ये थी कि आप अपनी शक्तियों का बहुत गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, और दूसरा, इस कॉलोनियल कानून को क्यों ना हटा दिया जाए, why should not we scrap this colonial law. तो उस समय सरकार की तरफ से जो पेश होते हैं अटॉर्नी जनरल, सॉलिसिटर जनरल, उन्होंने कहा कि हमें कुछ समय दीजिए, हम इस पर विचार करेंगे और हम विचार करके आपके सामने प्रस्तुत करेंगे कि इस कानून के साथ क्या किया जाए। तो उसके बाद से ये पूरा मामला अभी चल रहा है कि सरकार उस पर कुछ बदलाव कर सकती है। आइए अब देखते हैं कि देशद्रोह के मामले कितने इफेक्टिव तरीके से देश में निपटाए जा रहे हैं। तो हमारे देश में 2014 से पहले देशद्रोह के मामलों को एनसीआरबी के डेटा में शामिल नहीं किया जाता था, लेकिन 2014 ऑनवर्ड्स एनसीआरबी इसका डेटा कंपाइल कर रहा है। तो लगभग 400 सेडिशन के केसेस दर्ज हुए हैं पूरे देश में, लेकिन इनमें चार्जशीट फाइल कितनी कम हुई है आप देखो यहाँ पर, चार्जशीट फाइल ही नहीं होती है। 2016 से 20 में 322 मुकदमे थे, इनमें से केवल 144 में चार्जशीट दायर होती है। चार्जशीट का मतलब यह है कि पुलिस अपनी जांच पूरी करके अदालत में एक डिटेल रिपोर्ट प्रस्तुत करती है जिसके बेसिस पर मुकदमा चलता है, यानी कि आधे से कम मामलों में पुलिस अपनी जांच पूरी कर पाई है। और इनमें से 23 मामले तो थे जो अदालत में साफ तौर पर झूठे पाए गए, ये फॉल्स हैं या फिर गलती से ये कानून लगा दिया गया या ये धारा लगा दी गई। 58 बंद कर दिए गए क्योंकि इनमें कोई एविडेंस नहीं था, बिना बात के लोगों पर मामला दर्ज कर दिया गया सेडिशन का और उसके लिए कोई पुलिस के पास एविडेंस प्रस्तुत नहीं हुआ। इसके अलावा 82% मामलों में तो पुलिस अभी तक जांच ही कर रही है, पुलिस जांच ही पूरी नहीं कर पाई। और जहां तक कन्विक्शन रेट की बात है तो वो तो हास्यास्पद है। कन्विक्शन रेट का क्या मतलब होता है कि कितने प्रतिशत मामलों में आरोप साबित हो पाया और दोषियों को सजा हुई। तो 2015 के बाद से टोटल 356 केसेस दर्ज हुए हैं जिनमें 550 लोगों को जेल में डाला गया, अरेस्ट किया गया। इनमें से केवल 7 ऐसे केसेस थे, 7 आउट ऑफ 356, जिसमें कोर्ट में मामला साबित हो पाया और सजा हुई है। ओनली 7 आउट ऑफ 356। ये होता है 2% कन्विक्शन रेट। केवल 2% मामलों में सजा हो पाई है। तो अब आप खुद ही समझ सकते हैं कि कितने मामले प्रूव नहीं हो पाए, कितने आज दिन तक लंबित हैं। और ये कन्विक्शन रेट इतना लो क्यों है, इसका मैं आपको रीजन बताता हूं। क्योंकि सिडिशन वाली धारा का ज्यादातर इस्तेमाल पॉलिटिकल रीजंस के कारण किया जाता है। बेसलेस एलिगेशंस में केस बना दिए जाते हैं और ज्यादातर केस या तो कोर्ट में रद्द हो जाएंगे या फिर उनमें एविडेंस ही नहीं मिल पाएगा। फॉर एग्जांपल रिसेंटली महाराष्ट्र में एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल ड्रामा हुआ जब नवनीत राणा और रवि राणा जो एमपी और एमएलए हैं, इन्होंने कहा कि हम मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के घर के बाहर हनुमान चालीसा लाउड स्पीकर पर बजाएंगे, तो इनके खिलाफ सिडिशन की धारा लगा दी गई, देशद्रोह की धारा।
और हाई कोर्ट ने भी ये माना कि ये सेडिशन नहीं है और इन्हें बेल दे दी जाए। एक और केस पिछले साल हुआ था जब उत्तर प्रदेश सरकार ने उन लोगों पर सेडिशन की धारा लगाई थी जिन्होंने पाकिस्तान की जीत को सेलिब्रेट किया। तो जनरली इस तरह के मामले भी कोर्ट में बर्खास्त हो जाते हैं, इनमें कभी सजा नहीं होती है until unless it is something really very serious. Okay, तो इसीलिए कन्विक्शन रेट इतनी लो है। अब रीसेंट केस अदालत में कैसे आया, देखिए विनोद दुआ वाले मामले के बाद कई लोग इकट्ठा हुए जिनमें ex ministers, some sitting MPs, कई सारे अखबारों के एडिटर्स, ये सभी शामिल होकर फैसला लेते हैं कि supreme Court में एक याचिका दायर करी जाएगी। इस याचिका में यह अर्ज किया गया supreme Court से कि 124A को स्क्रैप कर दिया जाए, हटा दिया जाए, और यहाँ पर एक सेवन जज बेंच होगी और अब उसको ये तय करना होगा कि केदारनाथ वाली रूलिंग 1962 का जो फैसला है क्या वो सही था या नहीं। अब अगर इस मामले में इनके पक्ष में फैसला जाता है, यानी कि 124A को हटा दिया जाए, तो फिर केदारनाथ रूलिंग ओवरटर्न हो जाएगी। ओके, लेकिन अभी तक Supreme Court ने फाइनल फैसला नहीं दिया है। उसके पहले सरकार ने टाइम मांगा कि हमें टाइम दीजिए, हम इसमें कुछ मॉडिफिकेशंस कर सकते हैं, क्योंकि सरकार के वकीलों का ये कहना था कि देखिए कुछ इंसिडेंट्स में उसका गलत इस्तेमाल हुआ है, कुछ केसेस में गलत इस्तेमाल हुआ धारा का, इसका मतलब ये नहीं कि कानून गलत है, तो हमें टाइम दीजिए, हम इस कानून को मॉडिफाई करते हैं, थोड़ा सा बदलते हैं, और जब तक बदलते हैं तब तक आप वेट कर लीजिए। लेकिन अब इस मामले में अगली सुनवाई जुलाई महीने में होनी है और अगर सरकार तब तक कोई फैसला नहीं लेती है तो ऐसी उम्मीद है कि Supreme Court अपने स्तर पर 124A को स्क्रैप कर देगी, उसको हटा देगी। याचिकाकर्ताओं का यहां पर यह भी कहना था कि देश में 124A की आवश्यकता ही नहीं है, ऑलरेडी हमारे पास यूएपीए जैसे कई स्ट्रिक्ट कानून हैं जिनमें आप रेलेवेंट धाराएं लगा सकते हैं और एंटी टेरर जैसे केसेस में वहां पर यूएपीए का इस्तेमाल करिए। तो यूएपीए ऑलरेडी एक बहुत स्ट्रॉन्ग कानून है, हालांकि इसकी अपनी एक अलग आलो-, आलोचना होती है, लेकिन फिलहाल यूएपीए है तो सेडिशन की जरूरत नहीं है। सेडिशन का गलत इस्तेमाल जनरली राइटर्स या जो लोग सरकार के खिलाफ बातें कहते हैं उनके खिलाफ भी गलत तरीके से इस्तेमाल होता है। ओके, जबकि जो एक्चुअल आतंकवाद कर रहे हैं, देश के खिलाफ कोई साजिश रच रहे हैं, उनके ऊपर आप सेडिशन की धाराओं के साथ साथ यूएपीए भी तो लगा ही सकते हो। तो यूएपीए भी बहुत स्ट्रिक्ट कानून है, तो why not just use this. जहां पर एक तलवार से काम हो रहा है वहां पर एक दूसरे छुरी की क्या आवश्यकता है। Use the sword, you don't need the knife. तो इस नाइफ को हटा दिया जाए। तो अगर ये फैसला कोर्ट लेता है कि 124A को स्ट्राइक डाउन किया जाएगा तो केदारनाथ रूलिंग ओवरटर्न हो जाएगी। लेकिन ये भी दूसरी तरफ उम्मीद है कि सरकार जल्द ही 124A में कुछ मॉडिफिकेशंस करेगी और क्रिमिनल लॉ या फिर जो धाराएं हैं कानून देश की उनमें बदलाव होता रहता है समय समय पर, तो यहां पर भी बदलाव करके उसकी लैंग्वेज में कुछ चेंज किया जाएगा, तो उसको थोड़ा डाइल्यूट कर दिया जाएगा, लेकिन 124A रहेगा। अब ये सेम कानून पश्चिमी देशों में किस प्रकार से लागू है, देखिए यूके जहां के कानून को कॉपी करते हुए हमारे देश में भी ये धारा लाई गई थी, उसने खुद ने 2009 में सेडिशन का प्रावधान हटा दिया। There is nothing called sedition in United Kingdom anymore. हालांकि वहां पर राजा रानी आज भी होते हैं, लेकिन वो सेडिशन, राजद्रोह, देशद्रोह की धाराएं उन्होंने हटा दी, क्योंकि ओरिजिनली वहां ये कानून 1275 में लाया गया था, 13वीं सदी में। तब आपने राजा के खिलाफ कुछ बोल दिया तो आपका सर कलम कर दिया जाता था, लेकिन अब वो जमाने गए। तो it's an arcane law. British अदालतों ने सीधे तौर पर यह कहा था कि इतना पुराना कानून है, अभी तक कैसे चल रहा है। फ्रीडम ऑफ स्पीच एक्सप्रेशन तब एग्जिस्ट ही नहीं करता था, आज करता है, तो इसीलिए इसे हटा दिया जाए। यूएस में sedition law है और यूएस का sedition law भी काफ़ी स्ट्रिक्ट है, लेकिन वहां पर भी इंडिया जितना स्ट्रिक्ट नहीं है। जैसे कि सरकार के खिलाफ आप कुछ लिखते हैं तो उसमें आपके खिलाफ sedition law इस्तेमाल नहीं होगा। हालांकि जो पिछले साल 6 जनवरी को अटैक हुआ था कैपिटल हिल पर, उन लोगों के खिलाफ सेडिशन की धाराएं लगाई गई हैं। लेकिन यूएस बड़ा चालाक है, वहां पे कुछ अन्य धाराएं हैं, कुछ अन्य कानून हैं जिनका वो फायदा उठाता है जूलियन असांज जैसे लोगों को टारगेट करने के लिए। तो computer fraud and abuse act है, उसके प्रावधानों के अनुसार जूलियन असांज पर और अन्य लीक करने वाले या विसल ब्लोअर्स पर कई बार कानून लागू किया गया है या फिर धाराएं लगाई गई है। फिर यूएस में जासूसी के कानून भी बहुत स्ट्रांग है, इसीलिए स्नोडन पर जब उन्हें कार्रवाई करनी थी तो उन्होंने जासूसी के धाराओं को लगाया। और जासूसी की धाराएं पहले केवल एक्चुअल जासूसों पे लगती थी, लेकिन अभी कोल्ड वॉर समाप्त होने के बाद इसका इस्तेमाल विसल ब्लोअर्स वगैरह पर किया जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया ने भी अपना sedition law 2010 में रिपील किया, 2021 में भी उसके कुछ प्रावधान बाकी रह गए थे, उनको रिपील किया। सिंगापुर भी हटा चुका है ये सेडिशन वाला कानून। तो इस तरह से दुनिया के कई वेस्टर्न डेमोक्रेसीज या कई डेवलप्ड डेमोक्रेसीज इस धारा को या इस सेडिशन के देशद्रोह के कानून को हटा चुके हैं। तो शायद भारत में भी अब वक्त आ गया है इस कानून को हटाने का। आप लोगों का इस पर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि देशद्रोह का कानून हटाना चाहिए या नहीं? कमेंट में बताइएगा अपना रीजन 50 शब्दों या सौ शब्दों में, और अपनी भाषा की मर्यादा को बनाए रखें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। टेलीग्राम चैनल से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। मेरा एक आर्ट एंड कल्चर का कोर्स ऑन गोइंग है, रात को 9 बजे इसकी क्लास होती है। You can join this, it's an MCQ course जहां पर हम आर्ट एंड कल्चर को रिवाइज कर रहे हैं 2022 के लिए एमसीक्यूज के माध्यम से। एक current affairs, history and art and culture का क्रैश कोर्स आ रहा है मेरा 17 से 22 मई को, ये प्लस प्लेटफॉर्म पर आ रहा है। दोनों के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर Unacademy के सब्सक्रिप्शन को आप ज्वाइन करते हैं तो देश के बेस्ट एजुकेटर से लाइव पढ़ सकते हैं, और जितने भी हमारे कोर्सेज हैं वो कोर्सेज आपको 10% डिस्काउंट पर अवेलेबल होंगे if you are using the code Mahipal. और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में वन ऑन वन मेंटरशिप आपको मिलेगी। प्राइजेस बहुत जल्दी बढ़ने वाले हैं सब्सक्रिप्शन के, so get the subscription before the price rise. EMI option पर सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। कोई भी डाउट है आपको कोर्स या डिस्काउंट से संबंधित, इस नंबर पर आप कॉल कर लीजिए। All India prelims mock test हो रहा है हमारा, ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरीकों से, 11 शहरों में ऑफलाइन हो रहा है। You can register for this, link is given in the description. Ultra combat 22 मई को आएगा। इस कॉम्बैट में हिस्सा लेकर आप स्कॉलरशिप जीत सकते हैं, फ्री में सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाएगा। और इस बार स्कॉलरशिप पूल बहुत ही बड़ा है, it is up to 10 crore rupees and some attractive gifts like MacBooks, iPads etcetera. Last mile program is for interview candidates. हर हफ्ते नए बैचेस स्टार्ट होते हैं, इनको ज्वाइन कर सकते हैं। Pathfinder Test Series हर शनिवार को होती है, इसमें टॉप रैंक लाकर सारे स्टैटिक नोट्स आपको फ्री मिल जाएंगे। प्लस कोर्स का टेस्ट, प्लस टेस्ट आ रहा है मॉडर्न हिस्ट्री पर 10 बजे सुबह 16 मई को। Thank you so much, have a great day.